नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। Bihar के डीएलएड के छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। डीएलएड प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट जो है bihar board ने आज घोषित कर दिया है। दरअसल देखिए, Bihar विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा शुक्रवार यानी कि आज डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 का परीक्षा फल घोषित किया है। इसके साथ ही स्थानीय निकाय और शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा 2024 के आयोजन हेतु तिथि की घोषणा की गई है। आपको बता दें कि इस परीक्षा का जो आयोजन है वो समिति द्वारा 1 जून से जो है वो 30 जून तक सीबीटी के माध्यम से राज्य के 9 जिलों में किया गया था। बता दें कि इस परीक्षा का आयोजन समिति द्वारा जो है वो 1 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक सीबीटी के माध्यम से राज्य के 9 जिलों में किया गया था। बता दें, आज जारी डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के परीक्षा फल में चार लाख उनतीस हजार एक सौ उनसठ अभ्यर्थी सफल हुए। इस परीक्षा में कुल पांच लाख अड़सठ हजार नौ सौ बहत्तर अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे। इस प्रकार से इस परीक्षा में अभ्यर्थियों की उत्तीर्णता फीसदी अगर देखें तो पचहत्तर दशमलव चार तीन फीसदी है। आज जारी परीक्षा फल को website S T T P dot slash slash secondary dot Bihar board online dot com पर देखा जा सकता है। और आपको बता दें कि वेबसाइट पर उपलब्ध लिंक से अभ्यर्थी अपने यूजर आईडी एवं पासवर्ड का उपयोग करके अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड भी कर सकते हैं। प्राप्त अंक के आधार पर तैयार मेधावी सूची के अनुसार Bihar के सभी सरकारी एवं गैर सरकारी संबद्धता प्राप्त अध्यापक शिक्षा संस्थानों में नामांकन राज्य सरकार के आरक्षण नियमों, सरकार द्वारा उर्दू और कला वाणिज्य एवं विज्ञान विषयों के लिए निर्धारित स्थान एवं अभ्यर्थियों द्वारा प्राथमिकता के आधार पर नामांकन लिया। वहीं निकाय के शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा की तिथि घोषित। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जो है वो 26 जून 2024 से 28 जून 2024 तक ऑनलाइन के माध्यम से स्थानीय निकाय के शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा 2024 का आयोजन किया जाएगा और इस परीक्षा में पचासी हजार से भी अधिक शिक्षक सम्मिलित होंगे। वहीं निकाय के शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा की तिथि घोषित। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जो है वो 26 जून 2024 से 28 जून 2024 तक ऑनलाइन के माध्यम से स्थानीय निकाय के शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा 2024 का आयोजन किया जाएगा और इस परीक्षा में पचासी हजार से भी अधिक शिक्षक सम्मिलित होंगे। डीएलएड के छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर bihar board ने डीएलएड के प्रवेश परीक्षा का जो रिजल्ट है वो घोषित कर दिया है, जिसमें करीब साढ़े चार लाख विद्यार्थी उत्तीर्ण हो गए हैं। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम खबरों से अपडेट होने के लिए देखते रहें News4Nation.